पीर पहले से एक बार फिर से फिल्में दिखाने के लिए तैयार है तीन स्क्रीन के साथ 3D एंड एक्मॉस ओडी है जिसमें स्वाउन क्वालिटी वा पिक्चर क्वालिटी पहतरीन है जिसका उद घाटन के दोरान ये बातें NYC की मारकेटिंग है दुया शेटी ने की उन्होंने बताया कि NYC अजय देवगन की कमपनी है उन्होंने अपने बच्चों निसा वायू के नाम पर इसका नाम NY रखा इनकी कमपनी का उदेश है कि दर्शकों का सिनिमा को लेकर जो प्यार दूर होता जा रहा है वो वापस मिले लोग फिल्म देखने आज कुछ मिनट पहले ही आते हैं जहां पहले एक गंटा पहले आते थे इसलिए इसे ऐसा बनाया गया है ताकि लोग मॉल की तरह यहां आकर भी एंजॉई करें अब जादा देर ना करते हुए पेश करते हैं मुवीज का एक तरह में रिया हूं और मैं एन्वाइज सिनमा के लिए मार्केटिंग और कम्मिनिकेशन करती हूं एन्वाइज सिनमा फाइनली कानपुर शेहर में खुल चुका है हीर पैलेस फिर से ओपन हो जुका है अब ये एक मल्टिप्लेक्स कहलाएगा पहले एक सिंगल स्क्रीन था अब साथ सो से अधिक सीट्स हैं तीन ओडीज में तीन स्क्रीन में डिवाइड़ हमारे पास ओडियो एक्स्पीरियंस है जहां पर हमने डॉल्बी आटमॉस लगाया है हमारे स्क्रीन पर और जो बाकी सिनमा जिस तरह से डिजाइन हुआ है यह ऐसा है कि आप लोग आएं और यहां पर मेमरीज बनाएं कानपूर के लोग खुशी-खुशी अपने फैमिली के साथ यहां पर आके सेलिब्रेट करें अच्छा वक्त बिताए और हीर पैलेस और नमस्ते मेरा नाम संतोष है और मैं एन्वाइस सीनेमा जो है बिल्कुल आज से एक साल पहले हमें Bernalеп कि हम इतने कम समय में यह सीनेमा जो है यह सिटिंग इरहे हम चाहेंगे कि लोग आये पहले यह एक सीनेमा ह Howard यह तीन सीनेमाज है और तीनों चीनेमाज में हमने बहुत अच्छी सी सिटिंग कैसी दी हुई है तीन आडिटोरियम है एक अडिटोरियम जो ग्राउंड कोर में है वहांपे 261 सिटिंग कैसी है और उसमें हमारे 19 इकलाइनस है हमारे ऑडी टू में जो है वह हमारा डॉलबी कंपूर कानपली सिनकान Atम मों है हुआ और ढूंत आपनALIके स्क्रीश स्क्रीन्स है की लोगों बहुत अच्छा एक्सपिरेंस मिले हमने एवरी कॉर्णर डेवलप किया है कुछ कानपूर की फेमस चीज़े यहां पर डिस्प्ले करवाई है हमने और बहुत अच्छा सा इंटीरियर किया हुआ है पैलेस से मिलते जुलते करा है हमारे पास में लाइव स्टेशन लाइव वग्षाइमिलीज और वहां कि यहां पर वक्ट करा है